ये मेरा कछुआ और खाना नहीं खा रहा है। कितने दिन से मैं टेंशन में हूँ और दुबला भी हो गया है और ये खाना नहीं खा रहा है दोस्तों, पता नहीं क्या हो गया है इसको। अभी चल नहीं पा रहा है धीरे धीरे चल रहा है और बहुत बहुत मोटा था, कुछ खा पी नहीं रहा है और मैं इसको क्या करूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है। आप लोग बताइए कि मैं क्या करूँ, क्या खिलाऊँ इस कछुए को। और ये भी नहीं पता चल रहा है मुझे कि ये नर है या मादा। दो कहते हैं कि दो कछुआ रखना चाहिए, इससे पुण्य मिलता है और शांति मिलती है। दोस्तों, एक कछुआ मेरा और देख सकते हैं ये नर है या मादा है पता नहीं चल रहा है। इसको देखते हैं ये कैसे पता चलेगा कि ये क्या है, और हमको नहीं मालूम चल रहा है। ये ऐसे करके दिख भी नहीं रहा है मुझे, मैं नहीं पहचान पा रही हूँ दोस्तों। आप लोग देखिए कि ये क्या है, नर है या मादा है, कैसे है और ये कैसे मालूम चलेगा दोस्तों। देखो ये भाग रहा है, ये देखिए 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 ऐसे हो गया ये कछुआ। इसका कैसे मालूम चलेगा कि ये नर है या मादा है, मैं नहीं देख पा रही हूँ, मैं पहचान नहीं पा रही हूँ। और आप लोग मुझे बताइए कि ये नर है या मादा है। और कछुआ को मैं क्या खिलाऊं, मुझे बहुत टेंशन हो रही है कि ये खाता नहीं है और मैं इसके साथ बहुत बहुत मुश्किल में हूँ मैं कि ये खा नहीं रहा है। ये बहुत दुबला होते जा रहा है। देखिए आप लोग देख सकते हैं ये अपना सर निकाल रहा है और पता नहीं मिट्टी खाता है क्या। मैं तो मिट्टी में नहीं रखती, मैं तो पानी में रखती हूँ इसको। और मैं अभी छोड़ी हूँ बाहर। और दोस्तों इसको रखने से तो भगवान खुश होते हैं, जहाँ साफ सफाई रहता है वहाँ ये रहते हैं। और साफ सफाई तो रहना चाहिए घर में, वहाँ पे लक्ष्मी जी आती हैं। और देख सकते हैं मेरा कछुआ धीरे धीरे डोल रहा है, धीरे धीरे अक्सर डोल रहा है कछुआ मेरा। और एक कहाँ जा रहा है, अपना घर ढूंढ रहा है कि अपने खाने का तलाश में है कि ये क्या खाए दोस्तों। और ये मेरा कछुआ देखिए।